सभी भाइयों बहनों के आपके अपने चैनल Tech Gyankunj में एक बार फिर से स्वागत है। प्लीज़ जो भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, उसके बगल में बेल आइकन उसे भी दबा देंगे जिससे कि नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंच जाएगा। साथ में मैं इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करता हूं, अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर आसानी से इसकी पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, दो तीन दिन current affairs की वीडियोज़ में मैं नहीं अपलोड कर पाया था, थोड़ी सी मेरी तबीयत खराब थी, अभी भी थोड़ी ख़राब है, लेकिन मैं फिर भी सोचा कि नहीं थोड़ा सा कर दूँ आप लोगों के लिए। तो बात कर ले रहे हैं क्वेश्चन की। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने 2020 का नेल्सन मंडेला पुरस्कार किसे दिया है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पुरस्कार होता है और ये बात कर लेना है किसको दिया गया है, तो मरियाना वर्दिनायंसिस वह मोरिसीना कॉयट को। किसको? मरियाना वर्दिनायंसिस को और मोरिसीना कॉयट, इन दोनों लोगों को क्या किया गया, इस पुरस्कार से नवाजा गया है। नेल्सन मंडेला के बारे में आप लोग जानते ही हैं। बात कर ले रहे हैं, हम एक ऑप्शन और भी मैंने दिया है। अच्छा, इन दोनों पुरस्कार को दिया किसके द्वारा जाता है, तो इलिपिडा फेंड्रस फाउंडेशन के द्वारा। किसके द्वारा? इलिपिंडा फेंड्रस फाउंडेशन के द्वारा इसको पुरस्कार को दिया जाता है। बात कर ले रहे हैं, हम एक ऑप्शन और भी दिए हुए हैं, ग्रेटा थनबर्ग। तो देखिए ये एक ऐसी महिला है जो कि कभी भी पुरस्कार सम्मेलन अगर हो, याद रख लीजिएगा, मैं आप लोगों को ट्रिकली बता रहा हूँ, और मोर देन 90%, मैं 90% प्लस की बात कर रहा हूँ, जब भी कोई भी जलवायु कार्यक्रम होता है तो इनमें इनको बुलाना सर्टेन है। ये 100 में 100 में जाती हैं, मतलब 100 पूरा हुआ तो उसमें 100 में 100 में शामिल होंगी, और उनमें से अगर पुरस्कार देने की बात आती है तो 90 प्लस पुरस्कार इन्हीं को मिलता है। और बात कर ले, मैं अलग से क्वेश्चन नहीं बनाया हूँ, इसी में बता दिया हूँ, ग्रेटा थनबर्ग मैंने ले लिया जब पुरस्कार की बात आई थी तो, तो इनको अभी गुलीबेकियन, याद रख लिए क्या, गुलीबेकियन पुरस्कार जलवायु पर्यावरण के लिए दिया जाता है। गुलीबेकियन पुरस्कार अभी किसको दिया गया? ग्रेटा थनबर्ग को दिया गया। और ऐसा कुछ भी पर्यावरण से संबंधित कोई पुरस्कार आता है तो ज़्यादातर इन्हीं को दिया जाता है, क्योंकि इनके द्वारा सामाजिक से लेकर पर्यावरण के क्षेत्र में जो भी उत्कृष्ट वर्क होते हैं सब इन्हीं के द्वारा किए जाते हैं। ठीक है, तो एक पॉइंट यहाँ पे होगा कि अभी गुलीबियन पुरस्कार किसके द्वारा दिया गया, किसको दिया गया, तो ग्रेटा थनबर्ग को दिया गया। और बात करें संयुक्त राष्ट्र का नेल्सन मंडेला पुरस्कार किसे दिया गया, तो, तो मारियाना वर्दनियास व मोरिशीना कोयट, इन दोनों लोगों को दिया गया है। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसान मित्र योजना शुरू किया है। पूछा जा रहा है कि किसान मित्र योजना किसके द्वारा शुरू किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अभी हाल ही में हरियाणा सरकार के द्वारा। हरियाणा सरकार के द्वारा किसान मित्र योजना शुरू किया गया है। इसके अंदर उद्देश्य क्या है, ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। देखिए, तो इसके अंतर्गत जो भी किसान हैं उनका उद्देश्य यह है कि जो, जो भी पशुपालन होता है, डेयरी होता है, बागवानी होता है, कृषि से संबंधित जो भी चीज़ें, उनको सशक्त करने के लिए तथा आत्मनिर्भर बनाने के लिए किसानों को, इसी के लिए अभी राज्य सरकार ने, महाराष्ट्र के जो राज्य सरकार है उसके द्वारा क्या किया गया है कि अभी हरियाणा किसान मित्र योजना शुरू किया गया है। ठीक है, समझ लिए आप इसको अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, जितने भी पशुपालन है, बागवानी है, कृषि संबंधित, उनको उत्कृष्ट करने के लिए और आत्मनिर्भर बनाना सबसे बड़ा उद्देश्य है। अभी पूरे सेंट्रल की उद्देश्य है और राज्य भी इस पर बहुत अच्छी तरह से, जितनी भी राज्य हैं उस पर अच्छे तरीके से अपने को कार्य को कर रही है। तो हरियाणा की बात करें तो हरियाणा की चंडीगढ़ कैपिटल है। मनोहर लाल खट्टर, कौन? मनोहर लाल खट्टर जो है फिलहाल में अभी क्या है कि सीएम बने हुए हैं, और सत्यदेव नारायण आर्य जो है फिलहाल में यहाँ पर गवर्नर के पद पर बने हुए हैं। कौन? सत्यदेव नारायण आर्य। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ।
अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किसे करूर वैश्य बैंक के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। बात कर रहे हैं कि करूर वैश्य बैंक के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो देखिए मैं करूर वैश्य बैंक की बात कर लूँ तो पहले रमेश बाबू हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? रमेश बैंक बाबू को अभी करूर वैश्य बैंक का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया था। और श्याम श्रीनिवास की बात कर लें तो देखो इनको इस फेडरल बैंक का, किसका? फेडरल बैंक का इनको एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है। और बात कर लें कि अभी अश्वनी कुमार तिवारी को, तो ये आप लोग पढ़े होंगे अश्वनी कुमार तिवारी को, तो अश्वनी कुमार तिवारी को कहाँ किया गया था? तो एसबीआई कार्ड्स एंड पेमेंट का, एसबीआई कार्ड्स एंड पेमेंट का इनको क्या किया गया था कि अभी इनको एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया था। तीन पॉइंट बने हैं, रमेश बाबू को करूर वैश्य बैंक का, श्याम श्रीनिवास को फेडरल बैंक का और अश्वनी कुमार तिवारी को एसबीआई कार्ड्स का इनको क्या किया गया था, एमडी एंड सीईओ के रूप में चुना गया था। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में ग्लोबल डायरेक्ट सेलिंग 2019 rate retail sales report में भारत की रैंक क्या रहा है। पूछा जा रहा है कि जो global direct selling 2019 retail sales report था उसमें भारत की रैंक क्या रही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अभी पंद्रहवां रैंक रहा है। कौन सा? पंद्रहवां रैंक रहा है। अच्छा, इसे तो हम लोगों ने देख लिया। देखिए ये वर्ल्ड फेडरल के द्वारा जारी किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे जान लीजिए किसके द्वारा जारी किया जाता है, वर्ल्ड फेडरल के द्वारा, पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड पे जारी किया जाता है। एक पॉइंट आप लोगों ने पीछे पढ़ा होगा, मैंने बताया था कि अभी क्या किया गया था, मैन्युफैक्चरिंग, वर्ल्ड मैन्युफैक्चरिंग रिपोर्ट आई थी। क्या आई थी? वर्ल्ड मैन्युफैक्चरिंग रिपोर्ट आई थी। उसमें यह बताया गया था कि भारत की जो स्थिति थी वो तीसरे स्थान पर था। पहले स्थान पर अमेरिका था, दूसरे स्थान पर चाइना था और तीसरे स्थान पर हमारा इंडिया था। ठीक है, लेकिन अभी मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ अभी क्या है, रिटेल से मतलब मैन्युफैक्चर कर तो करती हैं, लेकिन बेच कितना पाती हैं, कितना उसको क्या कर पाती हैं, उनके सेल्स रिपोर्ट क्या आती है, इसके आधार पर क्या किया गया है कि भारत को पंद्रहवां स्थान दिया गया। और इसमें भी प्रथम स्थान जो प्राप्त किया गया वो अमेरिका के द्वारा और द्वितीय स्थान जो प्राप्त किया गया वो चाइना के द्वारा, लेकिन भारत इसमें पंद्रहवें स्थान पर पहुंच गया। हालांकि मैन्युफैक्चर करने में भारत जो है तीसरे स्थान पर है। ठीक है, यहाँ पे पॉइंट बना है जितने भी, इसको ध्यान दीजिएगा। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस देश ने अपनी पहली सैन्य सैटेलाइट को लॉन्च किया है। पूछा जा रहा है कि किस देश ने अपनी पहली सैन्य सैटेलाइट को लॉन्च किया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दक्षिण कोरिया के द्वारा। देखिए यहाँ पर मैं तीन चार और पॉइंट बताऊंगा, उसे भी दोबारा नोट डाउन रखिएगा। बात कर ले रहे हैं सैन्य सैटेलाइट की, और पहली सैन्य सैटेलाइट है तो बात कर लिए हमने दक्षिण कोरिया के द्वारा किया गया। किसके मतलब इस सैटेलाइट का नाम क्या था, तो एनएसएस इलेवन। क्या था? एनएसएस इलेवन इसका नाम दिया गया था। ठीक है, और बात कर लें कि दूसरा पॉइंट यहाँ पर क्या है, तो दूसरा पॉइंट है कि इसको किस रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया, तो फॉल्कन 19। किसको? फॉल्कन 19 के द्वारा इसको रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया है। और बात कर लें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि कहाँ से किया गया, तो स्पेस एक्स एजेंसी से। कहाँ से? स्पेस एक्स एजेंसी आप लोगों ने सुना होगा, तो इसी के द्वारा क्या किया गया है कि अभी इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, चार पॉइंट बने, इस जरूर ध्यान दीजिएगा। दक्षिण कोरिया क्या है, इसके द्वारा सैटेलाइट लॉन्च किया गया है। एनालिसिस एनएसएस इलेवन इसका नाम है, फॉल्कन 19 रॉकेट के द्वारा किया गया, स्पेस एक्स एजेंसी के द्वारा किया गया है। ठीक है, अच्छा, हम देख ले रहे हैं अभी दक्षिण कोरिया की बात आई है तो इसकी कैपिटल क्या है? सियोल है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है यूपीपी जो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस का दिए होंगे पेपर, उसमें पूछा था सियोल किसकी कैपिटल है, तो ये दक्षिण कोरिया की कैपिटल है। मून जे इन कौन है? मून जे इन जो है फिलहाल में यहाँ अगर क्या है अभी राष्ट्रपति के रूप में बने हुए हैं। और दक्षिण कोरिया वान क्या है? साउथ कोरिया वान अगर लगा देंगे यहाँ पर तो ये इसकी मुद्रा हो जाती है। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में आरोग्य श्री स्वास्थ्य सेवा किस राज्य में शुरू किया गया है? पूछा जा रहा है कि आरोग्य श्री स्वास्थ्य सेवा किस राज्य में शुरू किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अभी आंध्र प्रदेश में शुरू किया गया है। आंध्र प्रदेश में आरोग्य श्री स्वास्थ्य सेवा शुरू किया गया, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसके अंतर्गत ये बताया गया कि जो भी हेल्थ स्कीम, जो भी चीज़ें हैं, ये लोगों तक आसानी से पहुंच जा सके, किसी प्रकार की प्रॉब्लम को फेस ना करना पड़े और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ उठा सकें, इसी के लिए भी आरोग्य श्री स्वास्थ्य सेवा को स्टार्ट किया गया है। बात कर लें आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती है, जो कि प्रस्तावित है, हैदराबाद है अभी फिलहाल में। जगन मोहन रेड्डी जो है फिलहाल में अभी सीएम के रूप में बने हुए हैं। कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और बात कर लें कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ की फिलहाल में गवर्नर कौन है, तो विश्वभूषण हरिश्चंद्रन है। कौन है? विश्वभूषण हरिश्चंद्रन। मैंने इंपॉर्टेंट क्यों कहा, अभी एक पॉइंट मैं बता दूं यहाँ पर कि लालजी दास टंडन, कौन? लालजी दास टंडन जो है फिलहाल में अभी क्या है कि इनकी मृत्यु मध्य प्रदेश की, ये फिलहाल में गवर्नर के पद पर थे लेकिन इनकी मृत्यु हो गई है, इसलिए मैंने उनको भी कहा कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे भी ध्यान दीजिएगा। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में डीआरडीओ ने किस स्वदेश निर्मित मिसाइल का परीक्षण किया है? देखिए बात कर लेना किस स्वदेश निर्मित मिसाइल का परीक्षण, स्वदेश जब बात आ गया, दो पॉइंट मैं यहाँ से बताऊंगा। ये जिसमें जो दिया है स्वदेश निर्मित मिसाइल का परीक्षण जिसका है उसका नाम क्या है? ध्रुवास्त्र नाम दिया गया। क्या नाम दिया गया है? ध्रुवास्त्र नाम दिया गया है। ये तो हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन ये है कि स्वदेश निर्मित एक ड्रोन जो कि क्या करेगा कि जो भी सैन्य मतलब लोग हो गए, मतलब जो बॉर्डर वगैरह पर होते हैं उनको ड्रोन देगा, जिससे वजह से क्या करेंगे वो आसानी से बॉर्डर लाइन वगैरह चाहे जहां भी उनको निगरानी करनी होगी आसानी से वो कर सकते हैं। तो ये भी डीआरडीओ के द्वारा ही विकसित किया गया, जिसका नाम है उसको भी स्वदेशी रूप से बनाया गया और उसका नाम दिया गया भारत ड्रोन। क्या दिया गया है? भारत ड्रोन उसका नाम दिया गया है। ये दूसरा क्वेश्चन था हमारा। और पहला क्वेश्चन हमारा क्या था? ये दूसरा क्वेश्चन था। पहला क्वेश्चन था ध्रुवास्त्र नामक एक मिसाइल बनाया गया, वो भी डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया। दो पॉइंट हमने यहाँ पर देखा है, दोनों क्वेश्चन बहुत ही अपने आप में इंपॉर्टेंट है। बात कर लें डीआरडीओ की स्थापना, जब नासा की स्थापना हुई थी 1958 में हुआ था। बात कर लें हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और बात कर लें कि इसके फिलहाल में हेड कौन है, तो कौन है? जी सतीश रेड्डी। कौन है? जी सतीश रेड्डी जो है फिलहाल में इसके हेड के रूप में बने हुए हैं। ठीक है, चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस बैंक ने फेस मास्क और सैनिटाइजर वितरण करने के लिए एक अभियान शुरू किया है? पूछा जा रहा है कि किसके द्वारा फेस मास्क और सैनिटाइजर वितरण करने के लिए अभियान शुरू किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अभी हाल ही में पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा। किसके द्वारा? पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा फेस मास्क और सैनिटाइजर को वितरित किया जाएगा विभिन्न प्रकार के जिलों में। इसमें करीब करीब छः सौ बासठ जिलों की कवर करने की बात आई है। जितने भी जिले हों उसमें क्या करेगा कि फ्री क्या करेगा कि सैनिटाइजर और मास्क को विकसित करेगा अपने तरफ से। ठीक है, इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं, कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन है, उन्हीं के द्वारा इसका क्या किया, इनके द्वारा अभी उद्घाटन किया गया है। ठीक है, बात कर ले हम पीएनबी के, तो पीएनबी की हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में है। और एस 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 मल्लिकार्जुन जो है फिलहाल में इसके एम डी एंड सी के रूप में बने हुए हैं। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आपातकालीन चिकित्सा सेवा शुरू करने के लिए समझौता किया है। पूछा जा रहा है कि भारत ने किस देश के साथ आपातकालीन चिकित्सा सेवा शुरू करने के लिए समझौता किया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा अभी हाल ही में मालदीव के साथ। मालदीव के साथ भारत ने आपातकालीन चिकित्सा सेवा को शुरू करने की बात कही है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो बात बताएं कि इसकी क्या, अभी कुछ दिन पहले ही अभी जैसे भारत ने क्या किया था, इसी प्रकार का समझौता किया था। किसके साथ किया था? अफगानिस्तान के साथ किया था, उसके पहले इसराइल के साथ। और ये जो समझौता हुआ है वो कितने का हुआ है? 20 मिलियन का, 20 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ये क्या हुआ है, समझौता हुआ है। और बात करें कि इसकी कैपिटल क्या है, तो कैपिटल इसकी माले है। और इब्राहिम मोहम्मद सालेह, कौन? इब्राहिम मोहम्मद सालेह जो है फिलहाल में यहाँ पर राष्ट्रपति के रूप में बने हुए हैं। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। अगला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने डेंगू विरोधी अभियान शुरू किया है। पूछा जा रहा है कि किस राज्य सरकार के द्वारा डेंगू विरोधी अभियान शुरू किया गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अभी हाल ही में उत्तराखंड सरकार के द्वारा डेंगू विरोधी अभियान शुरू किया गया है। और नाम से ही पता चल जा रहा है डेंगू विरोधी मतलब डेंगू के प्रति लोगों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए कि अभी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इसमें शिक्षित बनाने के लिए कैसे बचें और क्या करें, इसी के लिए अभी अभियान को शुरू किया गया है। बात कर लें उत्तराखंड की कैपिटल क्या है, देहरादून है। और गैरसैंण जो है इसकी क्या है, फिलहाल में अभी पर बनी हुई है, नई कैपिटल बनी हुई है, ग्रीष्मकालीन कैपिटल बनी हुई है अभी उत्तराखंड की। त्रिवेंद्र सिंह रावत जो है फिलहाल में यहाँ पर क्या है, सीएम के रूप में बने हुए हैं। और बेबी रानी मौर्य, कौन? बेबी रानी मौर्य जो है यहाँ पर अभी गवर्नर के पद पे बनी हुई है। ठीक है, चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स के बारे में देख लेते हैं। नोट क्या दिया हुआ है कि हाल ही में हिंदू की प्रसिद्ध धार्मिक यात्राओं में से एक अमरनाथ यात्रा को कोविड नाइन्टीन की वजह से रद्द कर दिया गया है। हालांकि आपको पता होगा कि जितनी भी बड़े बड़े मेले वगैरह होते थे, चाहे जितने भी बड़े बड़े धार्मिक स्थल, जितने भी जगन्नाथ यात्रा, जगन्नाथ मंदिर, जो भी मेले वगैरह लगते थे, सारी चीज़ों को रद्द कर दिया गया है। अभी उसी कड़ी में अमरनाथ यात्रा को भी क्या कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे भी ध्यान दीजिएगा। किसके द्वारा फैसला लिया गया? गिरीश चंद्र मुर्मू के द्वारा, जो कि फिलहाल में अभी जम्मू एंड कश्मीर के क्या है, अभी उपराज्यपाल के रूप में बने हुए हैं। तो अभी वहां पर इनको क्या किया गया है, रद्द करने की बात कही गई उन्हीं के द्वारा। ठीक है, बात कर रहे हैं कि हाल ही में सिंगापुर के शोधकर्ताओं ने चौदह पैरों वाला कॉकरोच की खोज इंडोनेशिया में किया है। देखिए ये छोटा वाला कॉकरोच नहीं है जो आप देखते हैं, मच्छर के भी तीन चार पैर होते हैं, लेकिन इतनी इतनी चूंकि मतलब दिखते भी नहीं है सब। ठीक है, लेकिन बात कर ले रहे हैं कि चौदह पैरों वाला है, देखिए बहुत बड़ा कॉकरोच है और मतलब करीब करीब आप जैसे बड़े बड़े कछुओं को देखते हैं ना, उससे भी बड़े बड़े ये लगभग लगभग है, मतलब खरगोश बराबर आप देखते हैं, खरगोश की साइज के करीब करीब ये मिले हुए हैं। ठीक है, इन कॉकरोच की खोज किसके द्वारा, सिंगापुर के जो शोधकर्ता है उनके द्वारा किया गया और कहाँ पे किया गया है, तो ये इंडोनेशिया में किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे जरूर ध्यान दीजिएगा। मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन और भी बता दूं, मैं उसको लिख नहीं पाया हूँ। अभी उड़ीसा में ही पीला कछुआ को खोजा गया है, जो कि स्पेशली रूप से पाकिस्तान वगैरह में पाए जाते हैं। तो अभी येलो कलर का जो कछुआ है वो कहाँ पे खोजा गया है, ये पाकिस्तान में खोजा, सॉरी इंडिया में खोजा गया है, इंडिया के उड़ीसा में खोजा गया है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे भी जरूर ध्यान दीजिएगा। देखिए इसके आंसर की प्रोवाइड की, अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर आसानी से इसकी पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। तो मैक्सिमम लोग हमारे चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, thank you.